दोस्तों वर्ल्ड कप में भारत से मेच हाडने के बाद पाकिस्तानी क्रिकेटर शोयब मलीक और उनकी पत्नी टैनिस स्टार सानिया मिर्जा पाकिस्तान में निशाने पर हो चुके हैं क्रिकेट प्रशंसक अपनी नाराजगी इन दोनों पर खूब निकाल रहे हैं वहीं आपको बताते चलें कि पिछले दिन सानिया मिर्जा पर भी एक हमला होते होते बच गया एक क्रिकेट प्रशंसक ने उन पर हमला कर दिया जिससे वो बाल बाल बचीं वहीं शोयब मलीक अभी तो इंगलेड में ही है इस हमले के बाद सानिया मिर्जा पर कड़ी सुरक्षा रखी जा रही है मैं आपको बता दें कि शोय बोर सानिया के साथ पाकिस्तान के बाकी क्रिकेटर खिलाडियों की इंगलेंड के शीशा केफे में रात की एक फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वारल हुई लोगों का कहना है कि मैच से पहले यानी 15 जून की रात में सभी खिलाडी मोज मस्ती कर रहे थे क्योंकि यह वीडियो उसी रात का है आपको जानकरी हो कि भारत तो पाकिस्तान क्रिकेट में एक दूसरे के बड़े पती दुन्दी हैं दोनों के बीच मेच में करो या मरो जिसी स्थिती हमेशा बनी रहती है इसलिए वीडियो सामने आने के बाद पाकिस्तानी लोग इसे अपने खिलाडियों के लापरवा ही मानते हैं और गुस्ता जाहिर कर रहे हैं हाला कि जिस वीडियो को शेयर किया जा रहा है वह है तो सही लेकिन मेच से एक दिन पहले का नहीं यह वीडियो 13 जून की रात का है ना कि 15 जून की रात का पाकिस्तान करिकेट बोर्ड ने इस मामले में बयान दिया है कि किसी भी खिलाडी ने नियमों का उल्लंगन नहीं किया है पीसी भी ने कहा कि क्रिकेटर अपने परिवार के साथ मेच से दो दिन पहले वहाँ पर गए थे इस मामले पर सानिया ने भी ट्वीट किया इस वीडियो को आपने बिना पूछे रिकॉर्ड किया है यह हमारी निश्टा का उल्लंगन है जबकि हमारे साथ बच्चा भी था मेच हारने के बाद भी लोगों को बाहर डिनर करने के अनुमती होती है तो दोस्तों इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप सानिया मिर्जा पर हुआ एह हमला किस चीज़ को जटाता है अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर दें और इसी और खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें MFY News हमेशा सच के साथ